रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने एक बार फिर पीएम नरेंद्र मोदी की तारीफों के पुल बांधे हैं। उन्होंने कहा कि भारत का नेतृत्व मजबूत है और राष्ट्र हितों को प्राथमिकता देता है। रूस की राजधानी मॉस्को में एक कार्यक्रम में बोलते हुए पुतिन ने पश्चिमी देशों को निशाना साधा। उन्होंने कहा कि भारत, चीन और अरब जैसे देश जो आँख बंद करके पश्चिम देशों का अनुसरण करते हैं, उन्हें वो यानी पश्चिमी देश दुश्मन के रूप में पेश करते हैं। एक नामी न्यूज एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक पुतिन ने कहा कि एक समय भारत के साथ भी उन्होंने ऐसा ही करने की कोशिश की। हम सभी इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि हम एशिया की स्थिति को भी अच्छे से समझते हैं। मैं कहना चाहता हूँ कि भारतीय नेतृत्व मजबूत है, जो अपने राष्ट्र हितों को प्राथमिकता देता है। ऐसे में मेरा मानना है कि उनके यानी पश्चिमी देशों के इस तरह प्रयास बेकार हैं, उन्हें ये सब नहीं करना चाहिए। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी UNSC में भारत की आर्थिक भागीदारी की वकालत की है। एक रिपोर्ट के मुताबिक रूसी राष्ट्रपति ने कहा कि भारत, ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका जैसे देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अधिक प्रतिनिधित्व के हकदार हैं। उन्होंने कहा कि संयुक्त राष्ट्र में सुधार किया जाना चाहिए, स्थायी सदस्यता मिलनी चाहिए। रूस स्थित एक न्यूज चैनल की रिपोर्ट के अनुसार पुतिन ने भारत को एक शक्तिशाली देश कहते हुए कहा कि ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में और मजबूत हो रहा है। पुतिन ने कहा, भारत 1.5 अरब से अधिक जनसंख्या, 7% से अधिक आर्थिक विकास वाला एक शक्तिशाली देश है। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में और अधिक मजबूत हो रहा है। रिपोर्ट के अनुसार इससे पहले बुधवार को पुतिन ने पीएम मोदी को बुद्धिमान व्यक्ति बताते हुए कहा था कि उनके नेतृत्व में भारत विकास में काफी प्रगति कर रहा है। पिछले महीनों भी उन्होंने पीएम मोदी की तारीफ करते हुए कहा था कि पीएम Modi make in India कार्यक्रम को बढ़ावा देने के लिए अच्छा काम कर रहे हैं। Nation speaks bureau report. रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने एक बार फिर पीएम नरेंद्र मोदी की तारीफों के पुल बांधे हैं। उन्होंने कहा कि भारत का नेतृत्व मजबूत है और राष्ट्र हितों को प्राथमिकता देता है। रूस की राजधानी मॉस्को में एक कार्यक्रम में बोलते हुए पुतिन ने पश्चिमी देशों को निशाना साधा। उन्होंने कहा कि भारत, चीन और अरब जैसे देश जो आँख बंद करके पश्चिम देशों का अनुसरण करते हैं, उन्हें वो यानी पश्चिमी देश दुश्मन के रूप में पेश करते हैं। एक नामी न्यूज एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक पुतिन ने कहा कि एक समय भारत के साथ भी उन्होंने ऐसा ही करने की कोशिश की। हम सभी इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि हम एशिया की स्थिति को भी अच्छे से समझते हैं। मैं कहना चाहता हूं कि भारतीय नेतृत्व मजबूत है, जो अपने राष्ट्र हितों को प्राथमिकता देता है। ऐसे में मेरा मानना है कि उनके यानी पश्चिमी देशों के इस तरह प्रयास बेकार हैं, उन्हें ये सब नहीं करना चाहिए। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी UNSC में भारत की आर्थिक भागीदारी की वकालत की है। एक रिपोर्ट के मुताबिक रूसी राष्ट्रपति ने कहा कि भारत, ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका जैसे देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अधिक प्रतिनिधित्व के हकदार हैं। उन्होंने कहा कि संयुक्त राष्ट्र में सुधार किया जाना चाहिए, स्थायी सदस्यता मिलनी चाहिए। रूस स्थित एक न्यूज चैनल की रिपोर्ट के अनुसार पुतिन ने भारत को एक शक्तिशाली देश कहते हुए कहा कि ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में और मजबूत हो रहा है। पुतिन ने कहा, भारत एक दशमलव पाँच अरब से अधिक जनसंख्या, सात प्रतिशत से अधिक आर्थिक विकास वाला एक शक्तिशाली देश है। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में और अधिक मजबूत हो रहा है। रिपोर्ट के अनुसार इससे पहले बुधवार को पुतिन ने पीएम मोदी को बुद्धिमान व्यक्ति बताते हुए कहा था कि उनके नेतृत्व में भारत विकास में काफी प्रगति कर रहा है। पिछले महीनों भी उन्होंने पीएम मोदी की तारीफ करते हुए कहा था कि पीएम Modi make in India कार्यक्रम को बढ़ावा देने के लिए अच्छा काम कर रहे हैं। Nation speaks, bureau report.